So guys welcome back to the video. तो ये साल हनी पाजी का कितना अच्छा जा रहा है ये तो हर किसी को पता है। सो, अभी अभी हनी पाजी इस साल वर्ल्ड में जो टॉप आर्टिस्ट की लिस्ट है उसमें टॉप थर्टी के अंदर एंटर हो चुके हैं। जैसे कि आप लोग सामने देख सकते हो हनी पाजी ने इस साल 1.3 बिलियन व्यूज क्रॉस कर लिए हैं और बहुत जल्द वो जस्टिन बीबर को भी पीछे छोड़ देंगे। खैर बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। तो FIRSTMAN जो कि एक पाकिस्तानी रैपर हैं, हनी पाजी ने तो इनके काफी सारे गाने शेयर भी कर रखे हैं। सो कुछ घंटों पहले ही FIRSTMAN का इंटरव्यू सामने आया है जिसमें उन्होंने हनी पाजी के साथ कोलैबोरेशन 100% कंफर्म कर दिया है। मतलब गाना रिकॉर्ड हो चुका है, आप लोग छोटी सी क्लिप देख लो।
With Yo Yo Honey Singh out in Holland was a big look. I think a lot of people are wondering, can we expect a collaboration?
<laughs> Yeah, yeah, it's something you can expect definitely.
Have you recorded the record?
Uh, yeah, I have I have some things recorded with him. Yeah, <laughs> I have I have some things recorded with him. Yeah. <laughs>
So wait करो इसका, ये कोलैब भी शायद इंटरनेशनल विलेजर 2 में ही देखने को मिलेगा। खैर बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। तो kumar sanu को तो आप सभी लोग जानते ही होंगे, नाइंटीज़ के लोग तो बहुत अच्छे से जानते हैं। बेशक वो बहुत अमेजिंग सिंगर हैं, लेकिन रैपर से उनको थोड़ी पर्सनल दिक्कत है। खैर kumar sanu का अभी अभी एक इंटरव्यू सामने आया है जिसमें उन्होंने honey singh, emiway, badshah, गिरफ्तार इन सभी रैपर्स के ऊपर कुछ बोला है। साथ में उन्होंने डिस कल्चर के ऊपर भी रिप्लाई दिया है, आप लोग छोटी सी क्लिप देख लो।
जैसे honey singh, badshah, RAFTAAR, emiway, तो इन सब पे आपका क्या टेक है?
हम्म।
क्योंकि I think बहुत कल्चरल शिफ्ट भी आया है पुराने ज़माने से अब तक में।
नहीं ठीक है, एक, एक शिफ्ट हुआ म्यूज़िक, एक चेंजेस आए हैं हमारे लिए, तो हमको तो ठीक लगता है कि चलो एक चेंजेस आए, चेंजेस में बहुत सारा रैप्स हो या पॉप हो या जो भी है, हिप हॉप हो, तो इस तरह के गाने और वेस्टर्नाइज थोड़ा सा हुआ है गाने, आ, लेकिन दिल को सुकून मिलने वाली जो बात है उसमें हम लोग हैं कहीं ना कहीं।
हम्म, हम्म, हम्म,
आ, बाकी जो चल रहा है उसको भी मैं ख़राब नहीं बोलता हूँ, वो चलो कुछ तो काम में आता है। इस तरह से करके लोगों के दिल को नहीं जीत सकते। मैं आपको पहले ही बताया ना कि हम लोगों ने दिल बाई किया,
हम्म।
वो लोगों ने दिल को नहीं खरीद सकते। वो आपका, आपका वोट खरीद लेंगे, आपका ओपिनियन खरीद लेंगे, आपका आ, क्या बोलता है फॉलो, फॉलोइंग जो है वो खरीद लेंगे, हम्म, तो सब खरीद लेंगे, लेकिन आपका दिल नहीं खरीद पाएगा।
तो हाँ, हाँ, सब्सक्राइबर, फॉलोअर्स। हम्म।
तो दिल को छूने वाली बात है ना, उसमें मज़ा है, क्योंकि आपके चले जाने के बाद भी आप लोगों के दिल में रहोगे।
तो जैसे डिस्ट्रैक्ट्स निकलते हैं, आपको पता है डिस्ट्रैक्ट्स क्या होता है?
हम्म, अभी जैसा कि दूसरे गाने के ऊपर ये जो डिस्ट्रैक्ट करने के लिए हमको दूसरे गाने पे ध्यान देना पड़ेगा कि वो क्या बोल रहा है, है ना।
हाँ, हाँ, बिल्कुल।
उस समय ऐसा नहीं था। उस समय हम लोग जो जिस समय गा रहे थे उसमें हम ये नहीं सोचते कि आ, किसी का जवाब मैं अपने गाने से दूंगा। नो, हम उसको जवाब इसलिए दूंगा, not by lyrics, not by हमारे सिंगिंग को बेहतर करके, जिसकी वजह से उसके, उसके दिल में आ निकल जाएगा उसके मुंह से। वो होता है चैलेंज हमारे लिए, तो हमारे डिस्ट्रैक्ट वो होता है।
सो आर्टिस्ट बनो तो ऐसे कि सब तुम्हारे आर्ट को 10 साल बाद भी प्रेस करें, जैसे कि yo yo honey singh के सॉन्ग्स होते हैं। खैर आपका इस चीज पे क्या सोचना है मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। बाकी अभी के लिए बस इतना ही। यहाँ तक आए हो तो लाइक का बटन दबा के जाना। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.